तो अच्छा, ये जो स्टैचू आप देख रही हैं, ये जानती है कौन है?
हाँ, किंग जॉर्ज।
हाँ जी, ये अपने क्रांतिकारी हैं, शिवाजी के फादर हैं।
शिवाजी के फादर थे।
नहीं।
इन्हीं के उस पे हुआ करता था छत्रपति साहू जी महाराज नगर, अभी वो अभी अमेठी आ गया बदल के।
अभी भी है वो जिला।
आप कहाँ से हैं?
हाँ, अमेठी से।
छत्रपति साहू जी महाराज की यदि बात की जाए तो ये इनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था, और ये औरंगजेब जब यहाँ पे शासन कर रहे थे तो उस समय इनको बहुत परेशान किया गया, इनके पिताजी को परेशान किया गया, मारा गया, इनकी माताजी को जेल में डाल दिया गया था, ठीक है। फिर ये वापस आए और फिर ये वापस शासन किए हैं। तो जो थोड़ा बहुत हमें।
साथियों जय भीम, मैं हूं engineer sneha और आप देख रहे हैं national chaupal. देख सकते हैं कि मेरे पीछे छत्रपति शाहू जी महाराज इनका स्टैचू है, जिसका अनावरण 14 अक्टूबर 2002 को बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष और उस समय की मुख्यमंत्री बहन कुमारी मायावती जी इनके द्वारा अनावरण किया गया था, इनके द्वारा ये स्थापित किया गया था। और ये जो यूनिवर्सिटी है इसका नाम भी बहुजन समाज पार्टी के शासनकाल में छत्रपति शाहू जी महाराज के नाम पर रखा गया था, छत्रपति शाहू जी महाराज चिकित्सा विश्वविद्यालय। तो इस चिकित्सा विश्वविद्यालय के आसपास के काफ़ी सारे लोग हैं, आप देख सकते हैं, जो लगातार यहाँ पर जो है लगातार लोगों का आना जाना जारी रहता है। चूँकि यह Medical University है, पूरे देश से लोग जो है वो यहाँ पढ़ने आते हैं, छात्र यहाँ पढ़ने आते हैं और तमाम जो लोग हैं कई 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 सालों से जो है कोई बिजनेस कर रहा है और कई लोग जो है वो इस Medical University में सेवा के लिए आते हैं, कई लोग इलाज के लिए आते हैं। तो उन तमाम लोगों से हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये जो स्टैचू है ये आखिर किसका है, क्या ये लोग इनके बारे में जानते भी हैं या नहीं जानते, और ये तमाम चीज़ों को लेकर हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ काफ़ी सारी लड़कियां हैं और ये तमाम लोग जो है कुछ वर्कशॉप के लिए लेकर आई हैं। क्या नाम है आपका?
साक्षी पांडे।
साक्षी, आप यहाँ क्यों आई हैं?
वर्कशॉप थी एनडीटी की।
यहाँ यूनिवर्सिटी में?
यस, इसी कॉलेज।
तो अच्छा, ये जो स्टैचू आप देख रही हैं ये जानती है कौन है?
हाँ, किंग जॉर्ज।
किंग जॉर्ज? नहीं। आप जानते हैं? कोई जानता है?
नहीं। छत्रपति
छत्रपति साहू जी महाराज।
छत्रपति शाहू जी महाराज, जानते हैं कुछ इनके बारे में?
हाँ जी, ये अपने क्रांतिकारी हैं, शिवाजी के फादर हैं।
शिवाजी के फादर थे। वो वाले नहीं है।
नहीं। ये शिवाजी महाराज के फादर नहीं थे, बल्कि शिवाजी महाराज के वंशज थे।
पहले अमेठी जिला इन्हीं के उस पे हुआ करता था छत्रपति साहू जी महाराज नगर, अभी वो अभी अमेठी आ गया बदल के।
मतलब
अभी भी है वो जिला।
आप कहाँ से हैं? अमेठी से हैं?
हाँ, अमेठी से।
तो पहले अमेठी का नाम छत्रपति शाहू जी महाराज जिला भी हुआ करता था, बदल दिया, कुछ पता है कैसे बदला, क्यों बदला?
नहीं, इसके बारे में आइडिया नहीं।
कुछ नहीं जानते।
नहीं।
क्या पढ़ते क्या है आप लोग?
हाँ, फिजियोथेरेपी मुंशीगंज।
आप स्टूडेंट कहाँ के हैं?
IGIPS।
यहाँ वर्कशॉप के लिए आए हैं। और भी लोगों से बातचीत करने की कोशिश करेंगे। बच्चियों के पास काफ़ी अच्छी जानकारी मिली है और जो लोग हैं यहाँ पर काफ़ी सालों से, मुझे लगता है ये चाचा जी दुकान चला रहे हैं। क्या नाम है आपका? राजू। राजू चाचा, आप कितने सालों से दुकान लगा रहे हैं यहाँ पर?
यहाँ पे हमको 15 साल हो गए।
15 सालों से लगा रहे हैं। ये जो पुतला है आप तो हर दिन देखते होंगे 15 सालों से, किसका है कुछ जानते हैं?
ये साहू जी का है, सब कहते हैं साहू जी।
Shahu Maharaj को जानते हैं?
हाँ, जानते हैं क्या, हम फोटो देखते हैं केवल बस, और कुछ थोड़ा नहीं जानते हैं।
अच्छा, ये जब रखा गया तो उस समय भी आपकी दुकान हुआ करती थी यहाँ?
तब नहीं थी तब।
उसके पहले फिर आप कुछ और करते होंगे?
हाँ, तब यहाँ हॉस्टल में खाना बनाते थे।
क्या करते? हॉस्टल में खाना बनाते थे। तो यहाँ तो हॉस्टल का भी निर्माण हुआ है नए बसपा के सरकार में।
ये तो पहले वो था, इसका नाम दूसरा था पहले, अब ये KGMC का नाम से चलता है। ये पहले यूनिवर्सिटी से बना हुआ था। हाँ, और तो कुछ नहीं मालूम इसमें।
और तो इस प्रकार से जो चाचा जी है काफ़ी समय से यहाँ पर है, मौजूद हैं यहाँ पर, और वो जानते हैं कि ये किसका स्टैचू है, वो जानते हैं Shahu Maharaj का स्टैचू। क्या नाम है चाचा जी, कहाँ से हैं आप?
हम सीतापुर से शुभकरण।
सीतापुर से हैं। यहाँ कैसे हैं?
मैं तो यहाँ इलाज कराने आया था। <clears throat> इलाज लड़की की।
इलाज करवाने। अच्छा, तो ये सीतापुर से है आप, ये स्टैचू जानते हैं किसका?
इनके बारे में नहीं जानता हूँ।
नहीं जानते। क्या नाम लिखते हैं?
अपना शुभकरण।
हाँ, तो ये छत्रपति शाहू जी महाराज है और बसपा के शासनकाल में ये स्टैचू रखा गया है। तो और भी लोगों से बातचीत करेंगे, काफ़ी लोगों को जो जानकारी जो है नहीं है। क्या नाम लिखते हैं भाई?
राहुल।
राहुल, जानते हैं ये स्टैचू के बारे में?
छत्रपति साहू जी की महाराज की स्टैचू है।
कहाँ से हैं आप,
हम यहीं से हैं, लखनऊ।
क्या करते हैं?
हमारा एजुकेशन में हमारा अभी PhD चल रहा है।
अच्छा, तो PhD के छात्र तो काफ़ी अच्छी जानकारी रखते होंगे।
छत्रपति साहू जी महाराज की यदि बात की जाए तो ये इनका जन्म महाराष्ट्र में हुआ था, और ये औरंगजेब जब यहाँ पे शासन कर रहे थे तो उस समय इनको बहुत परेशान किया गया, इनके पिताजी को परेशान किया गया, मारा गया, इनकी माताजी को जेल में डाल दिया गया था, ठीक है। फिर ये वापस आए और फिर ये वापस शासन किए हैं। तो जो थोड़ा बहुत हमें जानकारी थी हमने आपसे शेयर कर दी। जी।
आप किस विषय में PhD करते हैं?
CS में, कंप्यूटर साइंस।
आप जो जानकारी दे रहे हैं वो छत्रपति शाहू जी महाराज के जो पूर्वज हैं, मतलब शिवाजी महाराज, उनके समय का है, और औरंगजेब जो है वो शिवाजी महाराज हैं,
मेरे ख्याल से इनका जो जन्म है 1682 के करीब हुआ था, 1682 16।
वो उनके पिताजी हैं, पिताजी या फिर उनके पूर्वज कह सकते हैं, उनके पिताजी के पिताजी जो लोग हैं वो उनका, इनका जो है 1874 में, मतलब ये अंग्रेज़ों के शासनकाल में और बाबा साहब के समय में कह सकते हैं कि बाबा साहब के समय में भी रहे। बाबा साहब के साथ कुछ इनका संबंध रहा, कुछ ऐसा पता है आपको?
नहीं, अभी इसके बारे में जानकारी नहीं।
ये OBC समाज से आते हैं। कुनबी हमारे यहाँ जैसे यहाँ पे शाह के सैनिक कुशवाहा होता है, मौर्य होता है, वैसे महाराष्ट्र में एक कुनबी मराठा कम्युनिटी है, OBC में आती है, उस समाज से ही आते हैं। और जो कास्ट सिस्टम है, कास्ट सिस्टम का एनालिसिस ये करने के बाद इनको लगता है कि कास्ट की वजह से जो है वो लोगों का नुकसान हुआ है, कुछ लोगों को फ़ायदा हुआ है, कुछ लोगों का नुकसान हुआ है, तो कुछ कास्ट की वजह से। तो इनका ये मानना था कि जिस लोगों का कास्ट की वजह से नुकसान हुआ, जिनको कास्ट की वजह से पढ़ने लिखने नहीं दिया गया, अब उन्हीं को पढ़ने लिखने का मौका देंगे कास्ट की वजह से। तो वो डिपेंड करता है, अगर आप SC ST है और आपको पढ़ने का मौका नहीं दिया गया, तो Shahu Maharaj का ये फार्मूला है कि रिजर्वेशन पॉलिसी के तहत कि अब उनको पढ़ने का मौका दिया जाएगा और उनके लिए रिजर्व सीटें होगी, कंपलसरी वो रिजर्व सीटें भरी जाएगी। तो रिजर्वेशन पॉलिसी को लेकर भी आपको सोचते होंगे, आप PhD के छात्र
हाँ, रिजर्वेशन पॉलिसी को लेके हम ये सोचते हैं कि देखिए रिजर्वेशन जो पहले के लोग थे, ये रिजर्वेशन पहले से बहुत चलता हुआ आ रहा है। तो मेरा कहना ये है कि जो लोग इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से आते हैं, जो लोग आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, चाहे वो किसी भी वर्ग के हों, चाहे वो ST SC हो, OBC हो, जनरल हो, तो हमें इस पे सर्वे करके इस पे हमें रिजर्वेशन देना चाहिए।
मिल रहा है इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन को,
जी जी, मिल रहा है, मिल रहा है, पर ऐसे बहुत से वर्ग हैं, ठीक है। हम चाहते हैं कि जैसे मान के चलिए कोई ST SC candidate है या कोई OBC या कोई जनरल है, अब कोई SC candidate है, SC candidate यदि उसके पिताजी कलेक्टर बन गए या DM बन गए, सो ही और she doesn't require any kind of reservation, तो वो पढ़ सकता है, वो आगे जा सकता है। पर जैसे मान के चलिए कोई OBC से है, कोई जनरल से, मैं किसी स्पेशल कैटेगरी की बात नहीं कर रहा हूँ। हमारा कहना ये है कि जो रिजर्वेशन सिस्टम है ये इकोनॉमिकली हो, मतलब आर्थिक रूप से कमज़ोर, चाहे वो किसी भी वर्ग को, उन्हें दिया जाए, मेरा कहना ये है। जी जी।
आपको ये भी पता होगा कि जैसे अगर कोई रिजर्व कैटेगरी से आता है और वो अगर उनके घर में नौकरी वाले हैं, मतलब या फिर उनका इनकम अगर ज़्यादा होता है, तो उनको सिर्फ फीस नहीं लगती, सिर्फ उनको रिजर्वेशन मतलब कि फ़ीस लगती है, फ़ीस देना पड़ता है, लेकिन उनको रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलता है, मतलब सीट के लिए मिलता है, सीट अलोकेशन के लिए, लेकिन फ़ीस उनको पूरी भरनी पड़ती है। ये पता है आपको?
किसमें किसमें?
किसी भी क्षेत्र में
हाँ हाँ, किस चीज़ में, किसमें, फिर से बोलिएगा।
अगर आप मेडिकल के छात्र हैं, ठीक है, और मेडिकल के छात्र में आपका इनकम अगर ज़्यादा है, आप शेड्यूल रिजर्व सीटों से आते हैं, तो आपका इनकम ज़्यादा होने की वजह से आपको फीस पे करना पड़ेगा।
तो इनकम ज़्यादा होने की वजह से हमें तो फीस पे करना पड़ेगा ना, पर जो
वो रिजर्व कैटेगरी से भी है फिर भी,
वो रिजर्व कैटेगरी से भी हैं फिर भी, तो ये फिर गलत है। हाँ, ये भी है, ये भी है।
तो ये गलत नहीं है, मतलब कि ये जो आप चाहते हैं वही है, आपकी जो मंशा है वही पूरी हो रही है, लेकिन ये आप तक सही तरीके से नहीं पहुंच रहा है, क्योंकि जो SC ST का कैंडिडेट है वो फीस तब पे करता है जब उसके घर के लोग DM है या फिर SP है, तो वो फीस पे करता है, वो जनरल में आ जाता है, बस उसको सीट मिलती है शेड्यूल कास्ट की। इसी के साथ साथ एक और बात, जैसे आपने बोला कि इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए होना चाहिए, तो ये अभी तो मिल रहा है, तो एक क्लॉज भी डाला गया कॉन्स्टिट्यूशन में आज की तारीख में, और उस क्लॉज का ये कहना है कि ये जो EWS reservation मिल रहा है ये सवर्णों को मिलेगा और उसमें जो है SC ST या OBC include नहीं होगा। ये नया अभी मोदी जी के शासनकाल में जो है नया संशोधन हुआ है, इस पर क्या सोचते हैं?
देखिए, इनका एक आयोग बनाया गया, इसमें ये बात रखी गई कि देखिए ST SC they are already getting reservation और OBC को रिजर्वेशन मिल रहा है, तो जनरल के ऐसे लोग जो गरीब तबके से आते हैं, ठीक है, यदि किसी वजह से वो आगे नहीं पढ़ाई कर पा रहे हैं, तो उनके लिए जनरली EWS ये लाया गया। तो हमारा कहने का मतलब है कि आप सभी चीज़ें ख़त्म कीजिए, सभी चीज़ें ख़त्म करके आप फाइंड आउट कीजिए, आप डेटा पे काम कीजिए, आप सर्वे कराइए जा जाके। क्योंकि देखिए जब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का भी कहना ये था कि ये सिर्फ 10 साल के लिए रिजर्वेशन आया था, ठीक है, फिर 10 साल से फिर 20 साल, फिर 30 साल, ये सब चीज़ें आगे बढ़ती चली गई। तो हमारे कहने राहुल सिंह।
क्या नाम लिखते हैं आप? राहुल, ऐसा है कि 10 साल का जो रिजर्वेशन है वो पॉलिटिकल रिजर्वेशन है और हम जो इसकी बात कर रहे हैं वो जो फंडामेंटल राइट्स में आता है आपके एजुकेशनल और नौकरियों में जो रिजर्वेशन मिलता है उसकी बात करें, जो कि आपका फंडामेंटल राइट है उसमें जो है वो फंडामेंटल राइट में चेंजेस नहीं होंगे। इसीलिए फंडामेंटल राइट्स में चेंजेस ऐसे हुए कि EWS के नाम पर जो चिल्ला रहे थे कि हमको नहीं मिल रहा है, उनको अलग से देने के लिए नया क्लॉज डाला गया। अब ये जो Shahu Maharaj का जो पॉलिसी था कि जिनको जाति की वजह से पढ़ने लिखने नहीं दिया, जाति की वजह से नौकरी नहीं करने दी, जाति की वजह से ये कह सकते कि उनका विकास ना हो, जाति ने कहा कि तुम इस जाति के हो, फलाने जाति से आते हो तुम पढ़ नहीं सकते, फलानी जाति से आते हो नौकरी नहीं कर सकते, फलानी जाति से आते हो तुम तलवार नहीं हाथ में ले सकते, फलानी जाति से आते हो तुम राजा नहीं बन सकते। चूँकि वो एक OBC राजा है तो उनके जो दादा है, मतलब उनके जो पूर्वज है छत्रपति शिवाजी महाराज, उनका भी जाति व्यवस्था से काफ़ी अपमान हुआ। उनका राज तिलक नहीं हो रहा था और राज तिलक करने के लिए वाराणसी से किसी को बुलाया गया था, गागा भट्ट को, और वो वहाँ आकर उनके पैर से, अपने दाहिने पैर के अंगूठे से उनका राज तिलक करते क्योंकि वो शूद्र है। तो ये Shahu जी महाराज का ये कहना था कि जाति की वजह से आपका नुकसान हो रहा है और इसीलिए ये कास्ट बेस्ड रिजर्वेशन है। फिर भी उसके बाद भी आज आप EWS की बात करते हैं, मतलब कि इकोनॉमिकल बेस की बात करते हैं कि रिजर्वेशन ऐसा हो, तो जातिवाद या फिर मतलब कास्टिज्म सही है
नहीं, देखिए हम जातिवाद के लिए एकदम नहीं बोल रहे हैं, चाहे वो किसी भी वर्ग से हो, चाहे वो जनरल हो, OBC हो, ST SC हो। मैंने अभी एक भी लाइन ऐसी नहीं बोली कि मैं किसी कास्टिज्म को लेकर बढ़ावा दे रहा हूँ। हमारा बस कहना यह है, और आज के यूथ से आप पूछेंगे तो जनरल किसी भी यूथ का कहना यह है कि आप कास्टिज्म को ख़त्म करें। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सिर्फ किसी पर्टिकुलर विशेष वर्ग का ही राज तिलक किया जा सकता है। राज तिलक साहू जी महाराज का भी कहना सही था कि यदि वो उस जाति से आता है, यदि उसका राज तिलक हुआ तो बहुत अच्छी बात है। हम तो चाहते हैं कि ज़रूरी नहीं है राजा से रंक और रंक से राजा भी बना जा सकता है, तो आप सभी का राज तिलक कराइए। पर कहने का मतलब ये है कि आज जो सर्वे आप कराइए, देखिए आपने बोला कि जो क्लॉज बनाया गया, तो क्लॉज आप बैठ के पार्लियामेंट में बहुत सारी चीज़ें अभी भी सेट कर सकते हैं, आप इस पर काम कर सकते हैं, यदि सरकार चाहे तो इस पर काम किया जा सकता है, पर हमें कहीं ना कहीं से एक स्टेप लेना पड़ेगा, कहीं ना कहीं से चीज़ें वो स्टार्ट करनी पड़ेंगी। हर चीज़ों की शुरुआत जीरो से ही होगी, जीरो से ही वन आएगा, पर तो हमें इस पर सर्वे कराने की
हिसाब से इकोनॉमिकल बेस पे ही होना चाहिए।
नहीं, इकोनॉमी, हाँ, चाहे वो किसी भी वर्ग का हो, चाहे वो ST हो, चाहे वो SC हो, और हमें ये सब चीज़ें समाज से हटानी चाहिए कि CS में, कंप्यूटर साइंस में।
आप किस विषय में करते हैं PhD? कंप्यूटर साइंस के छात्र हैं, मतलब कि ये इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी से आते हैं और सोशल इशू पे बात करने की आज हम इनसे गुस्ताखी कर रहे थे और आज हम इनसे बातचीत कर रहे थे। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपका इंटरव्यू जो है वो इसी चैनल पर आएगा और भी लोगों से बातचीत करने की कोशिश करेंगे। Thank you, बहुत धन्यवाद आपका।
कुछ लोग यहाँ पर मौजूद हैं, उन लोगों से बातचीत करेंगे। तिरंगा लहरा रहा है। क्या नाम है चाचा जी आपका? क्या नाम है भाई साहब?
नरेश कुमार।
नरेश कुमार। तो बड़े खुश लग रहे हैं आप ये योगी जी की सरकार में।
हाँ बताइए।
ये जो स्टैचू है यहाँ पर रोज लगाते हैं गाड़ी आप?
नहीं नहीं नहीं, रोड नहीं लगाते।
आज ही लगा है। तो ये जानते हैं किसी का स्टैचू है?
नहीं।
स्टैचू भी नहीं जानते। तो ये भाई साहब को पता नहीं है कि स्टैचू किसका है। और भी कुछ लोग हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे, इनसे बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
रोहित शुक्ला।
शुक्ला जी, बता सकते हैं ये स्टैचू किसका है?
ये छत्रपति साहू जी महाराज का है।
जानते हैं इसके, इनके बारे में कुछ जानते हैं?
इतना नॉलेज नहीं है।
क्या करते हैं आप?
ऑटो चलाते हैं मैं।
तो ऑटो तो फिर यहाँ पे डेली लगाते होंगे, कितने सालों से चल?
कभी काल आते हैं, कभी काल आते हैं। पहले तो टेम्पो चलाते थे, 2 महीने से ऑटो चला रहे हैं।
अच्छा, तो कोरोना काल में क्या किया फिर?
घर पे थे।
कैसे चला घर?
घर कैसे चला, खेती बाड़ी थोड़ा बहुत थी उससे चला, कुछ इधर उधर लेके लोगों से काम चला।
अभी कैसे चल रहा है आपका ऑटो?
अभी तो बहुत परेशानी है, स्टैंड हटा दिया तब से टेम्पू सब हट गई, रोड पर पुलिस प्रताड़ित करती है, यही सब मुसीबत होती।
हाँ, आप खड़े रहते हैं Shahu Maharaj के स्टैचू के सामने, तो दिक्कत होती है यहाँ गार्ड लोग आके परेशान करते
गार्ड लोग तो कहेंगे उनका गेट बंद हो जाएगा तो कहेंगे ही कहेंगे, भाई वो गेट है, गेट बंद हो जाएगा तो कहेंगे। और कभी खड़े हैं, आज संडे है तो भीड़ नहीं है तो खड़े हैं।
हैं? ये शाहू जी महाराज का जो स्टैचू है ये बहन मायावती जी ने लगवाया था, इनकी जानकारी है आपको?
हाँ ये तो जानते हैं कि उन्होंने लगवाया था 2000 कुछ में लगवाया, 2000 जी।
चलिए, तो ये शुक्ला जी के पास काफ़ी अच्छी जानकारी है और भी कुछ लोगों से बातचीत करेंगे। चाचा जी भी दिख रहे हैं, पूछेंगे इनसे। आपको कुछ मालूम है? क्या नाम है आपका?
वारिस।
वारिस नाम है। वारिस चाचा, ये बताइए स्टैचू मालूम है किसका है?
जी।
ये पुतला किसका है?
ये नहीं नहीं, हमको नहीं मालूम है।
कहाँ रहते हैं?
हम लखीमपुर खीरी रहते हैं।
लखीमपुर खीरी रहते हैं। बहन मायावती को जानते हैं?
हाँ, मायावती को जानते हैं।
कैसे जानते हैं?
अरे ऐसे ही प्रचार में जानते हैं सब, और हमने देखा थोड़ो है।
अभी वोट वोट दिया कि नहीं दिया?
हाँ, वोट दिया हमने। <laughs> हाँ हाँ सरकार।
सरकार बनाई तो ये उन्हीं ने बनाया था। ये शाहू जी महाराज का पुतला है।
अच्छा अच्छा।
ये ओबीसी कुनबी समाज से आते हैं ये राजा, और इन्होंने इस देश के अंदर जातिवाद को ख़त्म करने के लिए लड़ाई लड़ी और आरक्षण दिया।
अच्छा।
ठीक है, छत्रपति शाहू जी महाराज के जयंती के मौके पर हमने तमाम लोगों से बातचीत करने की कोशिश की, जानने की कोशिश की कि क्या वे लोग ये जानते हैं कि जिनका स्टैचू यहाँ पर बसपा की सरकार में बहन कुमारी मायावती जी ने बनाया है, क्या उसके बारे में कुछ तो भी पता है, कौन है वो, उनकी इसका स्टैचू है। ये सारी चीज़ें जानने की कोशिश की। कुछ जानकारी का अभाव है क्योंकि 10 साल हो गए हैं बसपा जो है वो शासन सत्ता से बाहर है। लोगों को जो है, लोगों की जो जानकारी थी वो अब धुंधली सी होने लगी है और लोग समझ नहीं पा रहे या फिर बयां भी नहीं कर पा रहे। डर भी काफ़ी है क्योंकि सरकार ऐसी है कि तानाशाह रवैया की वजह से लोगों को ये भी डर लगता है कि कहीं हम कुछ गलत ना बोल दें या फिर हम कुछ बोल दें तो हम पर कार्रवाई ना हो जाए। तो इन तमाम बातों को लेकर जो है वो हमने आप तक ये जानकारी पहुँचाने की कोशिश की है कि बसपा के शासनकाल में किस प्रकार से यूनिवर्सिटी का निर्माण हुआ। इसी के साथ साथ आपको ये भी बता दें, जिस यूनिवर्सिटी की को यूनिवर्सिटी को छत्रपति शाहू जी महाराज चिकित्सा विश्वविद्यालय बनाया गया। वो शाहू जी महाराज वो राजा है जिन्होंने बड़ा दिल दिखाया और एक दलित समाज से आने वाले बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर, जो कि 1920 की यह बात है, उस समय बाबा साहब अम्बेडकर युवा अवस्था में थे। फिलहाल कोई सामाजिक जिम्मेदारी उन्होंने नहीं ली थी। बावजूद इसके छत्रपति Shahu Maharaj ने उन पर अपना विश्वास जताया, अपने सर की पगड़ी बाबा साहब अम्बेडकर के सर पे रखी और कहा, मानगांव की परिषद की यह बात है, कहा कि अब के बाद इस देश के तमाम शोषित, पीड़ित, दलित, वंचित तमाम तबके के लोगों का अगर कोई नेता है तो वह बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर होंगे। और बाबा साहब अम्बेडकर को अपना सामाजिक, राजनीतिक और मूवमेंट का उत्तराधिकारी माना था। और ऐसे बाबा साहब अम्बेडकर के गुरु छत्रपति शाहू जी महाराज को हम अभिवादन करते हैं। इस बारे में आपका क्या मानना है, आप कैसे देखते हैं इस छत्रपति शाहू जी महाराज के जयंती की आज के रिपोर्ट को? कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। बने रहे national chaupal पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।